हेलो एबरिवन मैं डॉक्टर प्रगती गुपता और आज मैं मिलवाओंगी अपनी ही एक पेशेंट से कविता जी से जिनका भी ट्रीटमेंट होते हुए वानमंथ हुआ है बहुत अच्छी इंप्रूब्मेंट शो की है इन्होंने यह पेशेंट हैं क्रॉनिक किड्नी डिज जरू ही साथ में फीवर आया तो यह हॉस्पिटल में जाके एड्मिट हुए वहां पर जाके डाइग्नोस हुआ जब इनके फॉर्दर टेस्ट हुए एमराय हुआ था अल्ट्रसांट हुआ था उसमें डाइग्नोस हुआ कि इनकी जो किड्नी है ठीक से काम नहीं कर पा रही है राइट किड्नी के अंदर काफी जाधा श्रिंकेज थी लेफ्ट कड्नी का साइज कुछ हद तक भी श्रिंक हो चुका था तो तब जाके इनने पता चला कि इनकी किड्नी ठीक से काम नहीं कर पा रही है और इनकी की बीमारी हो गई है उससे पहले जब इनकी डिलिवरी शूट अप कर गया था दूरिंग प्रिग्नेंसी तो इन्होंने बीपी की टाबलेट्स रेगुडर ली क्योंकि गाइनक की गाइडेंस के अंडर थे बट उसके बार इर्रेगुलर मेडिसन पे थे रेगुलर मेडिसन नहीं खाई सिर में दर्द रहता था पता नहीं चलता किड्मी डिजीज की बट हाई बीपी के कारण इनके किड्मी डामज होती चली गई यह हमारे पास लास्ट मन थी इन्होंने विजट किया था जब इन्हें डॉक्टर्स ने जवाब दे चुके थे इन्हें बोल दिया गया था कि आप फिस्टूला बना लीजे आपको डाइल करती हैं ट्रीक्मेंट के वान मंथ के अंदर और क्या क्या पेशन को ध्यान में रखना चाहिए वो सब बताएंगे तो कविता जी अभी वान मंथ जिसे अपका इलाज शुरू हुआ है तो कैसा फील करते हो पहले से पहले क्या स्म्टम्स थे अब कुछ बेटा फील करते हो ही पहले तो मेर मन घान में एक यह दो अफील लहता हुआ फईवा मुद दे एफील करते हु अभी तो मैं काम भी एल्टा दोर वो जार को जाड़ भूचे करते हुआ खाना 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 कापा त्या हाँ काना मुद प्हले तो मैं रटी लेते थी थी टाना करने के लिए कि जब आपको ने बोल दिया था कि आपका इलाज नहीं होगा तो काफी गबरा गए उस नहीं करवाना पड़ेगा ये मिर भाई और मिर जिठानी है जो मेरी बड़ी सिस्टर उन्होंने यूटूब पे वीडियो देखी ती तो वीडियो देखके फिर उन्होंने में से सला दी कि अग मेरे यकीन नहीं था कि मैं सही हो जाओी है और जंग से हाँ लिए बेमारी का इलाज हो भी पाता है नहीं हो नहीं पाता हैं पर मुझा पर मेर सातल लगी रहीं नहीं कि नहीं चल चल पैसे में थे दू़ना एंपर तो इस व जरlord कर मां estás हों एक दिन परम पर एम जाकर के पर तो दवाई लग बी जावे, किसी की लग भी जावे, फिर मैं एक तारिख को एक दिसम्मर को अकेली घरते लिकड़ की, चलूँ अपने लिए कुछ किया जाए? फिर मैं आगी हम पर फिर मैंने दवाई ली तो मैं आई में डॉक्टर तो बात करी डॉक्टर ने मैं तो अच्छी तरह बताई कि ऐसे से तिरी कीड़ी खराब हुई थी पहले इंफेक्शन हुआ था फिर ऐसे ते टैबलेट खाई तो फिर मैंने महसूस होगा कि मैं सही हो जा तो फिर मैं दवाई खाई तो फिर मैं दवाई खाई अपना आपे फरक दिखो क्या फरक है अनर्जी जैसे कि मैं काम भी करे लगी ना थकान हुई थर बोड़ काम करे लगी पर अभी ज्यादा काम फिर भी नहीं करना है थोड़ा थोड़ा करना है पहले मैं चलती थी तो मे यहाले तो मैं खाट मत ही न उठती, खाई न करती, बहुत ज़ादा फ़रक है, एवर्ट सब भी न लेनी चाहिए है जो पेशेंट है, किड्नी फेलियर के, जितने भी पेशेंट होते हैं, मरीज होते हैं, उनके लिए कोई मेसेज देना चाहोगे देख मैं तो विषवास न करती, लेगिन मैं फिर भी आई, और मुने बहुत ज़्यादा फाइद हो, मैंने कहुँ है, जो भी है, जिसने भी कोई भी प्रोब्लम हो की नहीं, तो एक बद जरूर आओ, डोक्रित बात करो, दवाई खा कर देखो, वह ज़्यादा फाइदा होग कि ठीक हो जाओगे, सुधार आ रहा है, क्योंकि रिपोर्ट में भी वह नजर आ रहा है, पहले लेवल हाई थे, अब पहले से बेटर होने शुरू हो गया है, ताकत आने लगी है, खाना खा पा रहे हो, अब थोड़ा-थोड़ा अपकी हम दालें भी स्टार्ट करवाएंग तो एक बड़ तो डोपर ने कहा दी कि आप कि वो ही क्या नाम डेली सी होगी तो मैं कती गब रहा है, मैं कि तो करवानी पड़े ही तब उस टाइम क्या कंडिशन थी, तब ज्यादा खराब होगे थी, जब ज्यादा होगी थी, क्योंकि विप्पी हाई का रहन तो बहुग मैं डाक्टर ते कही करती मेरी हाँ पेन हुग रही करता है, सारे इंजेक्शन लगे करता है, सारे तीन तीन अजान का, तो मैंने कुछ फिर डोक्टर ना आखर जवाब गयते है कि रिपोर्ट तेरी बहु ज़दा खराब आरी है, आप सर्जदी के लिए आओ, डोक्टर ते अब आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, क्योंकि जितने भी 40% of the cases हम देखते हैं, हाई बीप के कारण kidney failure के तरफ पेशेंट चला जाता है, तो हमें क्या ध्यान रखना है, कि अपनी BP शुके लेवल्स को मैनेज अच्छे तरीके से करते रहना है, जैसे कविता जी क में BP, high BP, एक major culprit है, उनके kidney को खराब करने के पीछे, तो जब तक आप root cause को नहीं हटाते हो, BP की management नहीं करते हो, कारण को हटा नहीं पाते हो, तब तक आपके kidney में सुधार नहीं आपाते हो, तो हर एक patient को क्या ध्यान रखना है, कि जो भी guidelines हमारे doctors यहां पे आपको देते हैं चाहे आपके diet के regarding क्यों नहीं हो, चाहे आपके BP sugar की charting के regarding क्यों नहीं हो, चाहे आपकी medication के regarding क्यों नहीं हो, आपको अच्छे तरीके से follow करना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप अच्छे तरीके से follow करते हो हर चीज़ को, तो definitely कविता जी की तरह आपके reports में भी recovery show होती जिचे जिचे जाइगे.